हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक छोटे से English न्यूज़ का हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे। रीडिंग करते हुए आपको हम हर एक वर्ड का प्रोनाउंसिएशन और हिंदी मीनिंग बताते हुए आगे बढ़ेंगे। तो जिन भी दोस्तों का English रीडिंग और जो ट्रांसलेशन है वो वीक है, तो इस तरह से आप इम्प्रूव कर सकते हैं और अपनी जो वोकेबुलरी है, वर्ड मीनिंग्स हैं, वो आप नई नई सीख सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस कि आप रीडिंग करें, ट्रांसलेशन देखें, आप न्यूज़ पढ़ें और बहुत सारी जो स्टोरीज़ हैं, यानी कुल मिला के ये है कि जितना ज़्यादा आप रीडिंग करेंगे, जितना ज़्यादा आप चीज़ों को समझेंगे, ऑब्ज़र्व करेंगे, उतनी ही ज़्यादा जो English में आपकी पकड़ है और अंडरस्टैंडिंग है वो क्रिएट होगी। ठीक है, तो इसी पर्पज़ के साथ मैं आपके लिए English का जो स्टोरी हो गया, न्यूज़ ट्रांसलेशन हो गया, इस तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो आपकी जो भी और सुझाव होते हैं, जो भी कमेंट्स होते हैं, आप उसमें करिए, बताइए कि आपकी किस तरह से रिक्वायरमेंट है, किस तरह की वीडियो आप चाहते हैं, तो हम उस तरह की वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। वीडियो बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा है। हमारा उद्देश्य है कि आप कुछ जो है हर दिन नई नई वर्ड मीनिंग्स जो है न्यूज़ के माध्यम से सीखते रहें, जो हमारे डेली कन्वर्सेशन में प्रयोग होती हैं, हमारे बोलचाल में काम आती हैं। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सबसे पहले न्यूज़ का टाइटल है, यानी जो न्यूज़ की हेडिंग है, है ना, हेडिंग को समझिए पहले आप कि जो न्यूज़ की हेडिंग्स होती हैं वो सिंपल प्रेजेंट टेंस या फिर पैसिव वॉइस में लिखी जाती हैं। तो आप जो भी वर्ब आएंगी उनको आप समझेंगे कि वो एक्शन, वो काम हुआ है या हो गया है। ठीक है, अभी अभी हुआ है या हो चुका है या किसी के द्वारा कर दिया गया है। ठीक है, उसमें वर्ब का चाहे फर्स्ट फॉर्म रहे या थर्ड फॉर्म रहे, तो एक कॉमन सी मैं बात आपको बता रहा हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। तो जो टाइटल है, जो शीर्षक है, latest all time T twenty batting rankings released by ICC, Surya Kumar overtakes Kohli. तो ये कुछ इस, इस तरह से हेडिंग हो गया, टाइटल हो गया, ये इसको हम समझते हैं। तो लेटेस्ट यानी होता है अभी नया नया जो है, जो भी हाल ही में आया है। ऑल टाइम यानी सदैव का, हमेशा का। जो टी ट्वेंटी यानी कि जो बीस ओवर वाले मैच होते हैं उनमें जो रैंकिंग होती है, हर साल एक नई रैंकिंग आती है, खिलाड़ियों का है ना अपना जो स्तर होता है उसको दिखाया जाता है कि किसकी कैसी परफॉर्मेंस है। तो आईसीसी ने रिलीज़ कर दिया है। रिलीज़ आने होता है छोड़ देना, कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है, जो लिस्ट वगैरह है, उसको पब्लिकली जारी कर देना। तो रिलीज़ मतलब रिलीज़ करना भी होता है, आपने सुना होगा मूवी रिलीज़ हो गई, ठीक है, मूवियाँ जो फिल्में बनती हैं, है ना, हर साल हर महीने वो रिलीज़ होती रहती हैं। तो ये बहुत ही कॉमन वर्ड है।
बाय मतलब होता है द्वारा, यानी किसी के द्वारा ये लिस्ट प्रोवाइड किया गया है, ये रैंकिंग दिया गया है। वो कौन है? आईसीसी के द्वारा। आईसीसी मतलब होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय जो परिषद होती है वो खिलाड़ियों की लिस्ट बनाती रहती है, उनकी रैंकिंग को शो करती रहती है। तो सूर्य कुमार हमारे जो अभी हाल ही के स्टार बल्लेबाज हैं भारतीय टीम के, सूर्य कुमार यादव, उन्होंने विराट कोहली को पीछे कर दिया है। जो टी ट्वेंटी की रैंकिंग्स हैं उनमें टॉप में अपने इंडिया से जो है सूर्य कुमार का नाम आता है। तो सूर्य कुमार ओवरटेक्स, ओवरटेक मतलब होता है किसी के आगे निकल जाना, तो वो आगे निकल चुके हैं सूर्य कुमार कोहली से, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया टाइटल। अब शुरू करते हैं जो न्यूज़ का अगला पार्ट है, आईसीसी हैज़ रिलीज्ड। तो हैज़ और हैव के बाद जब भी, ये ध्यान रखें आप कि हैज़ और हैव के बाद, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, और इसके बाद जब भी वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज होता है, जिन्हें टेंस नहीं भी आता है बस वो ध्यान से सुन लें, बात आपको समझ में आ जाएगी। तो हैज़ और हैव के बाद जब भी क्या होता है प्रयोग, वर्ब की थर्ड फॉर्म, जैसे प्लेड, गोन, रिलीज्ड, मेड, तो वहाँ पर हम समझते हैं कि वो जो एक्शन है वो हो चुका है, ठीक है, वो अभी अभी हुआ है, जिसका हम प्रभाव की बात कर रहे हैं। तो हैज़ रिलीज्ड, रिलीज्ड कर दिया है, किसने कर दिया है? आईसीसी ने कर दिया है। ये हमारा सब्जेक्ट है। द लेटेस्ट ऑल टाइम, यानी कि हाल ही में जो उन्होंने रिलीज़ किया है, सदैव का जो टी ट्वेंटी रैंकिंग है वो जारी किया है। With India's Surya Kumar Yadav jumping to second position with 908 rating points. तो हमारे जो इंडिया के, भारत के सूर्य कुमार यादव हैं, उनके साथ इस लिस्ट को जारी किया गया है। तो यादव ने जंपिंग करते हुए, यानी कि उछाल लेते हुए, वो सेकंड पोजीशन पर आ गए हैं। पूरे वर्ल्ड में देखिए सेकंड पोजीशन में आना बहुत बड़ी बात है। तो वो दूसरी जो स्थिति है, ठीक है, सेकंड पोजीशन जो है उन्होंने हासिल किया है। उनकी रेटिंग क्या है? 908, 908 पॉइंट्स हैं उनके। ओके, विथ यानी होता है से या साथ होता है, तो 908 पॉइंट के साथ वो सेकंड रैंकिंग पर आ चुके हैं। सूर्य कुमार वॉज प्लेस्ड, Fifth on all time list during the previous update of rankings. अब यहाँ पर आपको बहुत इंटरेस्टिंग एक ग्रामर का पार्ट समझ में आएगा। देखिए सूर्य कुमार हमारा सब्जेक्ट हो गया, वॉज प्लेस्ड। प्लेस मतलब जगह होता है और प्लेस का मतलब होता है किसी चीज़ को रखना भी होता है, किसी चीज़ को किसी जगह पर रखना। तो यहाँ पर जो है ये सेंटेंस पैसिव वॉइस का है। जब भी वॉज वर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है ना, वॉज और वर के बाद जब भी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो वो सेंटेंस पैसिव वॉइस का होता है और उसका मतलब होता है कि वो चीज़ किया गया है किसी के द्वारा जो है या किसी को किया गया है। जैसे यहाँ पर सूर्य कुमार को रखा गया है तो ये कार्य किसी और के द्वारा किया गया है, है ना। इस तरह के सेंटेंस को हम बोलते हैं पैसिव वॉइस के सेंटेंस होते हैं ये। तो ये कार्य किसी के द्वारा किया गया है, यानी सूर्य कुमार को किसी के द्वारा रखा गया है। कहाँ रखा गया है? Fifth on all time list. जो पिछली वाली, प्रीवियस यानी होता है पिछला, ओके, ड्यूरिंग मतलब होता है के समय या के दौरान। तो ऑल टाइम लिस्ट जो सदैव की लिस्ट आई थी, हमेशा जो जारी होती है, वो जो लिस्ट आई थी पिछली वाली, उस दौरान, उस दौरान उन्हें फिफ्थ पोजीशन पर रखा गया था। सूर्य कुमार को रखा गया फिफ्थ पोजीशन पर पिछली वाली लिस्ट के दौरान, ठीक है। नेक्स्ट है update of the rankings. Update होता है जैसे कोई चीज़ नई नहीं आती है, है ना, जो उसका नया वर्जन आता है, उसका नया रूप आता है, उसको हम कहते हैं अपडेट। तो रैंकिंग्स जो होती है वो अपडेट होती रहती है। बट हैज़ नाउ ओवरटेकन, लेकिन, बट यानी लेकिन, परंतु, हैज़ के बाद देखिए फिर से आ गया थर्ड फॉर्म, ओवरटेक, ओवरटेक है ना, टुक, ओवरटेकन। तो इसका जो सेकंड फॉर्म है वो क्या होगा, ओवर तो वही रहता है, टेक का हो जाता है टुक और फिर हो जाता है टेकन। तो इसको आप नोट कर सकते हैं, टेक, टुक, टेकन। तो ओवरटेक, ओवरटुक, ओवरटेकन। तो हैज़ के बाद क्या है, थर्ड फॉर्म है। और जैसे मैंने अभी बताया आपको कि हैज़ के बाद जब भी थर्ड फॉर्म रहेगा यानी वो कार्य किया गया है, किया जा चुका है। तो जो है ना, जो सूर्य कुमार है उन्होंने ओवरटेक कर लिया है, आगे निकल चुके हैं। किसके आगे? नाउ मतलब होता है अब, है ना, अब यानी जो हाल ही में रेटिंग आई है उसके अकॉर्डिंग बाबर आजम, पहले उनसे आगे कौन था? बाबर आजम थे, उनका पॉइंट था nine eight nine six. Virat Kohli थे eight nine seven and Aaron Finch इनका था नाइन हंड्रेड। और जो टॉप में थे वो है the all time rankings are led by David Malan. ये है टॉप के सबसे, मतलब जो टॉप में है और ये हमेशा से ही टॉप में रहे हैं। हाल ही में ये बहुत है ना जो है कई सालों से टॉप में चल रहे हैं। उनका नाम है डेविड मलान। इनकी रेटिंग पॉइंट्स हैं 915। क्लियर है? बाय यानी होता है द्वारा, तो इनके द्वारा उस लिस्ट में टॉप किया गया है, इन्होंने लीड किया है। ओके, आर के बाद क्या आया है? लेड। तो जब भी इज एम आर के बाद थर्ड फॉर्म आता है तो वो सेंटेंस हमारा पैसिव वॉइस में होता है। क्लियर है? उसकी मीनिंग आती है कि ऐसा किया जाता है किसी के द्वारा या ऐसा होता है। तो आर लेड यानी नेतृत्व होता है डेविड मलान के द्वारा, जो ऑल टाइम रैंकिंग लिस्ट है उनके द्वारा जो है लीड होती है ये लिस्ट। तो यहाँ पर अपना जो न्यूज़ का translation है दोस्तों पूरा हो चुका है। आई थिंक आपने बहुत सारी बातों को नोट किया होगा, समझा होगा। कैसी रही ये वीडियो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में यहीं तक, हम फिर मिलेंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग जो न्यूज़ का translation लेकर। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।